सपने और लक्ष्य में एक ही अंतर है। सपनों के लिए बिना मेहनत की नींद चाहिए और लक्ष्य के लिए बिना नींद की मेहनत। तो दोस्तों बीएड का परीक्षा आपके सर पर है और आइए थोड़ी देर के लिए नींद की कुर्बानी देते हैं और पढ़ते हैं बेहतरीन तरीके से और समझने की कोशिश करते हैं कि b.Ed second year में अगर आपका सब्जेक्ट ये है शैक्षिक प्रबंधन एवं पर्यावरणीय शिक्षा, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट, तो इसके 75% जो आपके क्वेश्चंस होंगे ना वो ऐसे क्वेश्चन होंगे कि जो आपने पढ़ रखा है, समझ रखा है। एग्जाम्स के लास्ट में आइए बस एक छोटी सी हिंट समझ जाते हैं कि पूछे क्या जाते हैं, प्रश्न कैसे और लिखना कैसे है। इस प्रकार से आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पे ये आपको दिखाई दे रहा है समय सारणी, टाइम टेबल, पर्यावरणीय शिक्षा, एजुकेशनल एजुकेशन सॉरी इन्वायरमेंटल एजुकेशन, प्रदूषण, संतुलित आहार, हेल्थ एजुकेशन, संक्रमण, जनसंख्या नियंत्रण, पॉपुलेशन, स्कूल बजट, शिक्षा में राज्य सरकार की भूमिका या फिर शिक्षा में राज्य सरकार के ढांचे या फिर उत्तर प्रदेश सरकार की शिक्षा संरचना, पाठ्य सहगामी क्रियाएं, को करिकुलम एक्टिविटी, योग और पर्यवेक्षण। दोस्तों ये पॉइंट्स जो हैं जिससे हर साल आपके पेपर में पूछे गए हैं और इस बार भी पूछे जाएंगे। तो ये सारे पॉइंट्स को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। एक छोटी सी मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि इसके अलावा भी जैसे कि शैक्षिक प्रशासन प्रबंधन 2 पॉइंट हैं और कुछ पॉइंट ऐसे हैं जैसे कि CABE, NCET, तो ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो जो पूछी जाती हैं उसकी भी वीडियो बनेगी, मगर इस वीडियो में हम इन सारे पॉइंट्स को शॉर्ट में एक बार रिवीजन कर लेते हैं, देख लेते हैं। मुझे पता है कि आप सब ये जानते हैं, मगर आइए थोड़ी सी रिवीजन कर लेते हैं इसमें। तो सबसे पहला क्वेश्चन, टाइम टेबल क्या होता है, समय सारणी क्या होती है। किताबी भाषा छोड़ दीजिए, टाइम टेबल क्या होता है बस आप इस भाषा में समझिए कि विद्यालय में जो भी डेली कार्य होते हैं ना वो किसके अनुसार चलते हैं भैया, अकॉर्डिंग टू किसके, वो टाइम टेबल के अनुसार ही तो चलते हैं। तो टाइम टेबल क्या हो गया कि समय सारणी विद्यालय में दैनिक कार्यों की वह योजना है जिसके अनुसार विद्यालय की समस्त गतिविधियां संचालित होती है। अब क्या हो गया, इसके अनुसार कक्षाएं, विषय, कालांश, शिक्षण कार्य संचालित होते हैं और छात्र सह शैक्षिक गतिविधियों में भाग लेते हैं। समय सारणी को समय तालिका कहते हैं। मतलब आसान से भाषा में समझिए, वह तालिका, वह योजना जो विद्यालय में चलने वाले समस्त गतिविधियों का क्या करता है, संरचना बनाता है, ढांचा देता है और जिसके अनुसार विद्यालय की समस्त गतिविधियाँ चलती हैं, क्या कहलाती है दोस्तों, समय सारणी कहलाती है। दोस्तों इसमें कुछ और पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि टाइम टेबल से क्या होता है, टाइम का और श्रम का, एनर्जी का क्या होता है, सही उपयोग हो जाता है और विद्यालय के सारे कार्य जो हैं वो बिना रुके चलते हैं, ठीक है। टाइम टेबल से क्या होता है, समय का प्रबंध द्वारा हम ये जान जाते हैं कि विद्यालय में किस दिन, किस समय, किस कक्षा के द्वारा मतलब कौन कब किस समय कौन से टीचर क्या करेंगे, क्या पढ़ाएंगे, ये सब चीज़ें हम क्या करते हैं, समय सारणी से, टाइम टेबल से समझ सकते हैं। डेफिनेशन की बात करें तो नाम को आप इग्नोर करिए, नाम याद करने की जरूरत नहीं। परिभाषा में आप लिख दीजिएगा कि विद्यालय की जिस योजना, तालिका या चार्ट के अनुसार प्रतिदिन निर्धारित समय को विभिन्न विषयों, कक्षाओं क्रियाओं के बीच प्रदर्शित किया जाता है या दर्शाया जाता है, समय सारणी कहलाता है। समझ में आ गई बात। अब आइए, पिटमैन ने कहा था कि सुव्यवस्थित समय सारणी सुव्यवस्थित मस्तिष्क की उपज है। बस परिभाषा में इतना हमें रटने वाली चीज़ नहीं, हमें बस देखना है कि हम कैसे एग्जाम में लिख लेंगे। चलिए हम इसको भी छोड़कर अब बताइए समय सारणी की उपयोगिता क्या हो सकती है, क्या यूज़ क्या है समय सारणी। तो सबसे पहले समय सारणी से आप समझ जाएंगे कि विद्यालय के कार्यक्रमों का ज्ञान कि कब क्या कौन सी चीज़ें होनी है था। और दूसरा है निरीक्षण की सुविधा, अगर कोई टेस्ट करना चाहे, चेक करना चाहे तो समझ सकता है कि हाँ ये टीचर अभी इस समय यहाँ पे होंगे। कार्य वितरण की में समानता, बराबर सबको आप कार्य दे सकते हैं टाइम टेबल से, ऐसा नहीं किसी टीचर को बहुत ज़्यादा दे दिया, कोई टीचर आराम कर रहा है। थकान एवं श्रम की कमी, समय समय पर उनको गैप भी दिया जाएगा। और दोस्तों समय सारणी की उपयोगिता में नैतिक गुणों का विकास, समय एवं श्रम का सदुपयोग, कार्य कुशलता में वृद्धि, कार्यों में नियमितता और अनुशासन स्थापना में संभव। मतलब कि अगर टीचर को भी तो कम से कम पता होना चाहिए कि हाँ मेरे 10 बजे से क्लास शुरू है तो वो टाइम से आ जाए, ठीक है। तो इससे क्या होता है दोस्तों, टाइम टेबल से अनुशासन स्थापना भी संभव होता है। अब आइए समय सारणी अगर मान लीजिए आप बनाते हैं तो उसके कुछ सिद्धांत हैं कि कैसे आप समय सारणी बनाएंगे। जैसे कि विभागीय नियमों का पालन। विभागीय नियमों का पालन मतलब विभाग के द्वारा कुछ आदेश दिए जाते हैं कि आपको कब कितने बजे से स्कूल आपको चलाना है। अब आप कहेंगे नहीं मेरा स्कूल है तो हम रात को 8 बजे से शुरू करेंगे, नहीं नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। आपको विभागीय नियमों का पालन करना है। शिक्षकों के हित का भी ध्यान रखना है, व्यापकता रखनी है अपनी समय सारणी में, थोड़ा सा उसमें खेल रखना है, थोड़ा सा प्रैक्टिकल रखना है, थोड़ा सा मैथ और हर एक चीज़ रखनी है, को करिकुलम एक्टिविटी रखनी है, व्यापकता रखनी है। और विभिन्नता का सिद्धांत, अर्थात विभिन्नता का सिद्धांत का मतलब आपको ये देखना है कि सारे बच्चे एक जैसे नहीं होते, ठीक है। तो इस तरह से आप टाइम टेबल बनाएं कि सारे बच्चों की विविधता का भी हम उसमें ध्यान रखें। साधनों की उपलब्धता, इसका भी हमें ख्याल रखना है। अब एग्जाम्पल के तौर पर आपने एक ही साथ 4 क्लास को दे दिया कि आज तुम्हारा फिजिक्स लैब है, तो कहाँ हो पाएगा। इसीलिए आपको क्या करना है, साधनों की उपलब्धता का ध्यान रखना है, मौसम का भी ध्यान रखना है। अब आप सर्दियों में सुबह 5 बजे बुला लीजिए, नहीं बुला सकते ना, तो वो ये भी सभी ध्यान रखना है। विषयों की कठिन्य, आप ये भी ज़रा ध्यान देखना है। अब जैसे शुरू शुरू में क्या होता है, बच्चे बहुत एक्टिव होते हैं, तो जो आपको विषय थोड़ा सा टफ लगता है आप उसको शुरू शुरू में रख दीजिए, ठीक है। और जो शाम तक आते आते बच्चे थोड़े से फिजिकली क्या होते हैं, थक जाते हैं, तो शाम तक ऐसा रखिए, बीच बीच में कुछ ऐसे रखिए कि उनका इंटरटेनमेंट भी होता रहे, समझ में आ रही। आप सबसे पहले मैथ रख दीजिए, फिर केमिस्ट्री रख दीजिए, तो बच्चे नहीं, आप थोड़े से ऐसे समय सारणी बनाइए, तो मतलब समझने की बात है, ठीक है। तो ये हो गया समय सारणी के सीधा। अब आपसे दूसरा एक और पूछा जाता है पर्यावरणीय शिक्षा, इन्वायरमेंटल एजुकेशन, ठीक है। इसको भी आप आसानी से लिख सकते हैं। पर्यावरणीय शिक्षा होता है क्या ना, आसान शब्दों में इसको समझ जाइए बस, और कुछ मत समझिए, यहाँ समझ जाइए कि क्या होता है। पर्यावरणीय शिक्षा पर्यावरण के सुधार के लिए, पर्यावरण के संबंध में, पर्यावरण के माध्यम से दी जाने वाली शिक्षा है। पर्यावरणीय शिक्षा का समान अर्थ पर्यावरण से संबंधित ज्ञान करना ही पर्यावरणीय शिक्षा है। इन्वायरमेंट के बारे में education, the education regarding environment is known as the education Environmental education. The education regarding environment is known as the environmental education. अब आइए इसमें होता क्या है, ये तो समझ में आ गई आसान शब्दों में। थोड़ा सा अगर एक्सप्लेन करना चाहेंगे थोड़ा हिंदी के शब्द में, तो देखिए पर्यावरण शिक्षा क्या है। वह शिक्षा है जो पर्यावरण की घटकों का विस्तृत ज्ञान, पर्यावरण तथा मानव के मध्य अंतर संबंध। आप सबको पता है कि पर्यावरण और मानव के बीच में क्या है, संबंध है, अच्छी बात है। एवं पारस्परिक निर्भरता, हम सब पर्यावरण पर निर्भर है, का ज्ञान और पर्यावरण के प्रति संचेतना का विकास। हमें इस बात का ज्ञान कराना है कि हम पर्यावरण पर निर्भर हैं, हमें पर्यावरण को बचाना है, संरक्षण करना है, हमें इस प्रकार के अभिवृत्ति एटीट्यूड बनाना, एटीट्यूड लाना है, इस प्रकार के हमें सोच लानी है। और इसी सारी चीज़ों को हम क्या कहते हैं, इसी सारी शिक्षा को हम क्या कहते हैं, पर्यावरण शिक्षा। आसान से शब्दों में बस इतना समझ जाइए कि पर्यावरण शिक्षा का सामान्य अर्थ क्या है दोस्तों, कि पर्यावरण से संबंधित ज्ञान करना ही पर्यावरण शिक्षा है। कोई दिक्कत नहीं, बस एग्जाम में बस लिखिए। अब आइए डेफिनेशन लिखना चाहें तो आर.के. शर्मा जी का लिख लीजिएगा, यहाँ पे याद करने में आसानी होगा। पर्यावरण शिक्षा से आशय भौतिक या सांस्कृतिक पर्यावरण के प्रति चेतना पैदा करने से है तथा जीवन की यथार्थ रियल परिस्थिति के साथ उसकी सार्थकता सिद्ध करना है। समस्या और कठिनाइयों की पहचान की जाती है। जीवनदायिनी विकास को दृष्टि में रखते हुए पर्यावरण को असंतुलन को सुधारा जाता है। पर्यावरण असंतुलित ना हो जाए उसी को सुधारना क्या कहलाता है, पर्यावरण शिक्षा। ठीक है, अब आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके आप डेफिनेशन याद कर सकते हैं, मगर हम चलते हैं आसान से शब्दों में इस प्रकार कह सकते हैं पर्यावरण को कि पर्यावरण शिक्षा पर्यावरण संबंधित दी जाने वाली शिक्षा है जिससे वह समस्याओं से अवगत होकर उनके समाधान प्रयास कर सके और साथ ही भावी समस्याओं के संकट को भी देख सके। ठीक है, चलिए बहुत सही। अब ये हो गई हमारी पर्यावरण शिक्षा के अर्थ और परिभाषा के बारे में। अब आप बताइए कि जब आप इन्वायरमेंट के बारे में स्टडी करेंगे तो इसका आवश्यकता क्या है, क्यों ज़रूरी है और क्या महत्व है। तो देखिए जब आप इन्वायरमेंट के बारे में पढ़ते हैं तो पर्यावरण शिक्षा के माध्यम से बालक को प्रारंभ से पर्यावरण घटकों के प्रति सचेतना हो जाती है कि हमें पर्यावरण को बचाना है। ठीक है, युवा वर्ग में पर्यावरण चेतना जागृत कर उनकी अभिवृत्ति में परिवर्तन करना है। अब इसको छोड़िए, पर्यावरण का महत्व और उपयोगिता यह है कि पर्यावरण के बारे में जानना, पर्यावरण के को संरक्षण करना, पर्यावरण को बचाना, आने वाली भविष्य में पर्यावरण के खतरे से खुद को रोकना, पर्यावरण के संतुलन बैलेंस रखना, स्थिर रखना, समान रखना, ये सारी चीज़ें हो गई। ठीक है, बस बहुत सी। अब इसमें लिखा है कि स्वयं सुख से जिए, दूसरे प्राणी को भी सुख से जिए देने वाली भावना का विकास करना, समस्याओं को समझना, उससे निपटने के लिए हल खोजना, समस्याओं के हल बताना, बनाना, जागरूक करना। तो ये सारी शिक्षाएं क्या हो गई, पर्यावरण शिक्षा के महत्व और उपयोगिता हो गई। आप बस लिख लीजिएगा, बस इतना नहीं। अब आइए, अब हम बात करते हैं स्कूल मैनेजमेंट यानी कि विद्यालय प्रबंधन के बारे में। ठीक है, तो विद्यालय प्रबंधन का मतलब क्या होता है? देखिए प्रबंधन का मतलब क्या होता है, आज जैसे कि अगर मैं बात आप जैसे विद्यालय प्रबंधन का मतलब क्या होता है, प्रबंधन का मतलब जैसे कि किसी चीज़ का प्रबंध करना। आपके सामने अगर कोई चीज़ें नहीं हो, मान लीजिए आपके घर पे कोई चीज़ नहीं है, तो आप क्या कहते हैं, आप चिंता मत करिए हम प्रबंध करते हैं। प्रबंध मतलब आप कहीं से व्यवस्था करते हैं, चीज़ों को लेके आते हैं। तो बस वही है, विद्यालय प्रबंधन से तात्पर्य उस संगठन से है जो विद्यालय के विभिन्न क्रियाओं को चलाने के लिए प्रधानाध्यापक, निरीक्षक, शिक्षार्थी एवं अन्य कर्मचारीगण मिलजुल कर शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए कार्य करते हैं। और ये सारे प्रबंधक क्या करेंगे, मिलकर उस चीज़ को कार्य करेंगे। चलिए अब देखिए, विद्यालय प्रबंधन से आशय है कि विद्यालय के विशिष्ट उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए प्रयासों को नियोजित, समन्वित, अभिप्रेरित, नियंत्रित तथा मानवीय एवं भौतिक स्रोतों के समन्वय स्थापित करना। विद्यालय प्रबंधन द्वारा शिक्षा की प्रक्रिया का संचालन करना होता है। विद्यालय प्रबंधन में कौन कौन से होते हैं भैया? प्रधानाचार्य होंगे, शिक्षक होंगे, कर्मचारी, छात्र, अभिभावक, भौतिक संसाधन और ये सारी चीज़ें होंगी। आसान से शब्दों में क्या है, विद्यालय में उपलब्ध भौतिक संसाधन एवं मानवीय संसाधन का समुचित उपयोग विद्यालय प्रबंधन ही कहलाता है। अब आइए अगर हम विद्यालय प्रबंधन के कार्य की बात करें, जिसको आप मैनेजमेंट, आपके स्कूल का जो विद्यालय प्रबंधन है, एडमिनिस्ट्रेशन है, उनके कार्य क्या होते हैं, तो सबसे पहले उनके कार्य देखिए कि विद्यार्थियों से मिलकर कार्य करने की भावना विकास करना, विद्यालय को सरकार द्वारा मान्यता दिलाना, विद्यार्थियों को समाज सेवा कार्य में लगाना, अध्यापकों की योग्यता के अनुसार कार्य का विभाजन करना, विद्यालय के लिए धन एकत्रित करना एवं उसका सदुपयोग करना, विद्यालय भवन, क्रीड़ा स्थान, छात्रावास व्यवस्था करना, विद्यालय में की शिक्षा सामग्री तथा प्रयोगशाला का व्यवस्था करना, ये सारे कार्य होते हैं विद्यालय प्रबंधन के। ठीक है, अब आइए मैं आपको कुछ एक ऐसा इंपॉर्टेंट प्रश्न बताता हूँ जो कि कई बार पूछता है। वो क्या है दोस्तों, विद्यालय बजट। ठीक है, बजट क्या होता है? तो सर ये पहले जिसने नोट्स लिखा है, thank you so much, बहुत अच्छा नोट्स लिखा है आपने और thank you so much आपने टेलीग्राम पे शेयर किया। तो विद्यालय बजट को जानने से पहले एक बार देख लेते हैं बजट क्या होता है। ठीक है, बजट होता है ना, बजट फ्रांसीसी शब्द के ब्यूजेट से बना है जिसका अर्थ होता है चमड़े का थैला। अब चमड़े का थैला एक्चुअल में पहले लोग क्या करते थे, अपने पैसे वैसे सारे चमड़े के थैले में रखते थे। तो इससे ये निर्धारित करते थे कि हमारे पास पैसे कितने हैं और खर्चा कितना करना है। ठीक है, तो इसी चीज़ को वास्तव में बजट कहा गया। भविष्य के लिए की गई वह योजना जो पूरे साल का आय तथा खर्चे का अनुमान लगाकर बनाई जाती है, क्या कहलाती है, बजट कहलाती है। बजट हो गई। अब विद्यालय बजट के बारे में अगर बात करें तो स्कूल बजट क्या होता है? देखिए, विद्यालय बजट एक ऐसा विद्यालय का आमदनी तथा खर्चे जैसे खर्चे का औपचारिक विवरण है जिसके द्वारा यह अनुमान लगाया जाता है कि निर्धारित अवधि में किसी संस्था या विद्यालय की संस्था की क्या आय होगी और क्या व्यय होगा। ठीक है, मतलब आय और व्यय का विवरण ही क्या कहलाता है, विद्यालय बजट कहलाता है। ठीक है, तो क्या है भैया, कितनी आय होगी और कितना व्यय होगा। किसी भी संस्था का विकास उसकी आर्थिक व्यवस्था को के संतुलन तथा असंतुलन पे ही निर्भर करता है। अब ऐसा पैसे आ ही नहीं रहे स्कूल में और खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं तो वो तो संस्था चल ही नहीं पाएगी ना। तो विद्यालय बजट वही है कि आपके आमदनी और आपके खर्चे का विवरण रखे, वही विद्यालय बजट कहलाता है। थोड़ा सा और विद्यालय बजट के बारे में देखिए।
विद्यालय बजट एक ऐसा विद्यालय का लेखा जोखा है जिसमें विद्यालय के ऊपर खर्च करने वाले संपूर्ण वित्त का लेखा जोखा होता है। ठीक है, इसके द्वारा यह निर्धारित किया जाता है कि कहाँ पर कितना वित्त और किस तरह से खर्च करना है। ठीक है, जिससे विद्यालय में शिक्षा की गुणवत्ता अच्छी हो जाए। इन्हीं बजट के पैसे से ही विद्यालय में मानवीय एवं स्रोतों का विकास किया जाता है। मानवीय स्रोत अर्थात मानवीय स्रोत का मतलब एक कुशल अध्यापक की नियुक्ति, उचित वेतन देकर, भौतिक स्रोत जैसे कि विद्यालय के शिक्षण सहायक सामग्री। ठीक है, तो ये क्या होता है, विद्यालय बजट वो हैं जो हम स्कूल को सही से चलाते हैं, और एक मानवीय स्रोत और एक भौतिक स्रोत। मानवीय स्रोत का मतलब जैसे टीचर, कर्मचारी, चपरासी, तो ये लोग। ठीक है, और भौतिक स्रोत का मतलब आपकी लाइब्रेरी, आपकी किताबें, आपके ये सारी चीज़ें। तो बजट से ही हम क्या करते हैं, मानवीय स्रोत और भौतिक स्रोत का निर्धारण करते हैं। समझ में आ गई, लिख लेंगे आप लोग। चलिए बहुत सही। अब आइए, अब बजट के प्रकार देखें कि विद्यालय बजट के प्रकार, तो विद्यालय बजट के प्रकारों को कई प्रकार से विभाजित किया जा सकता है। ठीक है, यहाँ पे चार प्रकार लिखे गए हैं: चालू बजट, दीर्घ अवधि बजट, परंपरागत बजट और विशिष्ट कार्य बजट। ठीक है, ये चार प्रकार के हैं। अब ये क्या होता है, चालू बजट क्या होता है, मतलब वह बजट जिसकी खर्चे आपको प्रतिदिन करनी होती है। जैसे कभी कुछ लेना हो स्कूल के लिए, कभी मान लीजिए स्कूल में पेंटिंग करानी हो, कुछ चीज़ें करानी हो, तो वो चालू बजट। जैसे कि विद्यालय में विभिन्न प्रकार की गतिविधियों के संचालन के लिए विभिन्न स्रोतों से, जैसे राजकीय विद्यालय सरकार से अनुदान, छात्रों के शिक्षण शुल्क, खेलों की व्यवस्था शुल्क आदि मासिक या वार्षिक लिया जाता है। इस प्रकार विभिन्न स्रोतों से प्राप्त आय के बजट को प्रस्तुत किया जाता है तथा इसमें अध्यापकों, कर्मचारियों, वेतन, सांस्कृतिक, परीक्षा गतिविधियों पर खर्च हो लिया जाता है। इस प्रकार के बजट को हम चालू बजट कहते हैं। चालू बजट मतलब जैसे कि महीने का कुछ पैसा हमें स्कूल से आ रहा है, कभी किसी ने गेस्ट ने दान दे दिया, तो ये इसके कोई फिक्स नहीं है। ठीक है, तो ये हमारा चालू बजट हो गया। दीर्घकालीन बजट का मतलब आपने एक व्यवस्था बनाई कि हमें 5 साल में या 4 साल में हमें इतने पैसे बचाने हैं और किसी कार्य के लिए हमें इतना खर्च करना है। एक दीर्घकालीन आपने प्लान करके बनाया। तो ये कुछ शैक्षिक योजनाएं इस प्रकार की होती हैं जिन्हें पूर्ण होने में एक वित्तीय वर्ष से अधिक समय लगता है, एक साल से ज़्यादा समय लग जाता है। अर्थात एक वर्ष से अधिक चलने वाली योजनाओं जो कि सामान्यतः 5 वर्ष या 10 से 15 वर्ष तक के लिए बनाई जाती हैं, उनकी आय व्यय का विवरण प्रस्तुत करना या विवरण का निर्माण होना दीर्घकालीन बजट कहलाता है। ठीक है, दीर्घकालीन बजट में निर्धारित उद्देश्य को लंबे समय के बाद प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, ये दीर्घकाल, जैसे कि भारत सरकार ने सर्व शिक्षा अभियान 2000 और 2001 के लिए एक बजट बनाई, तो ये दीर्घकालीन बजट है, यह 10 साल के लिए बनाई गई थी अवधि, तो वो बजट ये क्या होती है, दीर्घकालीन बजट होती है। अब आइए हम बात करते हैं परंपरागत बजट। परंपरागत बजट का मतलब जैसे कि परंपरा है कि हमारे स्कूल में हर साल एक खेल कराती है, एक टूर्नामेंट कराती है, तो जो परंपराएं विद्यालय में चली आ रही हैं उसका लेखा जोखा।
इस प्रकार के बजट गत वर्ष से चले आ रहे बजट के समान हर साल होते हैं, अर्थात इसमें आय व व्यय स्रोत का मन गत वर्षों के बजट के समान ही होता है। केवल वस्तुओं के वर्तमान मूल्य संदर्भ, जैसे कि हमारे स्कूल में हर साल हम जैसे भंडारा कराते हैं, या फिर हमने हर साल एक टूर्नामेंट कराना है, या हमने हर साल एक ये कंपटीशन कराना है, तो ये फिक्स है हमारा, तो इसका हर साल वो हो जाता है परंपरागत बजट। तो इसमें खर्च होने वाले पैसे परंपरागत बजट के अंदर आएंगे। विशिष्ट कार्यक्रम का मतलब, विशिष्ट कार्यक्रम मतलब मान लीजिए कि हमारे विद्यालय में मुख्यमंत्री जी का आगमन है, शिक्षा मंत्री जी का आगमन है, तो उस पर खर्च होना ये विशिष्ट किसी स्पेशल कार्य के लिए, तो ये क्या होगा दोस्तों, विशिष्ट कार्यक्रम का बजट हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है दोस्तों समझ में आ गई होगी आपको। एग्जाम में आप अच्छे तरीके से लिख लेंगे, बताइए लिख लेंगे कि नहीं लिख लेंगे। बजट क्या है, स्कूल विद्यालय बजट क्या है, बजट के प्रकार, बस लिख लीजिएगा आप लोग। अब आइए एक और टॉपिक को देख लेते हैं, वो क्या है दोस्तों, पाठ्य सहगामी क्रियाएँ, मतलब को करिकुलम एक्टिविटी। इसको क्या कहते हैं, पाठ्य सहगामी क्रियाओं से आशय उन क्रियाओं से है जो पाठ्यक्रम के साथ साथ विद्यालय में कराई जाती है। ठीक है, इन क्रियाओं का उतना ही महत्व होता है जितना कि कक्षा में पढ़ाए जाने वाले पाठ्य वस्तुओं। इन क्रियाओं से ही पाठ्य सहगामी क्रियाएं कहते हैं। समझ में आ गई बात। पाठ्य के साथ साथ चलने वाली क्रियाएं पाठ्य सहगामी क्रियाएं कहलाती हैं। अब पाठ्य सहगामी क्रियाओं के उद्देश्य क्या है, तो देखिए पाठ्य सहगामी क्रियाओं का सर्वप्रथम उद्देश्य छात्रों को प्रजातंत्र तथा नागरिकता की शिक्षा प्रदान करना है। एग्जाम्पल के तौर पे आप क्लासरूम के साथ साथ जैसे स्काउट गाइड होता है, या फिर कहीं पे हम जाके किसी बाढ़ पीड़ित में मदद करते हैं, या फिर कहीं जाके हम कुछ कार्य करते हैं, सफाई करना, खेती करना, ये सीख, तो ये क्या होता है, इससे हमें प्रजातंत्र तथा नागरिकता का शिक्षा प्रदान मिलता है, हमें शिक्षा मिलती है। छात्रों का सर्वोत्तरमुखी विकास होता है, छात्रों को स्वशासन की शिक्षा प्रदान की जाती है, समाज और विद्यालय में महज आपसी संबंधों को सुदृढ़ बनाया जाता है, छात्रों की रुचियों का सही मार्गदर्शन किया जाता है। ठीक है, चलिए अब देखिए पाठ्य सहगामी क्रियाएं जो होती हैं उसके संगठन के कुछ सिद्धांत हैं, जैसे विद्यालय कार्यकाल में ही इनका संगठन हो। अब आप पाठ्य सहगामी क्रियाएं ऐसा मत कर दीजिए कि आप जाओ बेटा रात को तुम जाके किसी की मदद करके आना, या फिर कल सुबह उठ के, मतलब आपके जो स्कूल के टाइम है उसी के अंदर आप पाठ्य सहगामी क्रियाएं करा सकती हैं। ठीक है, छात्रों का अधिक से अधिक सहयोग, वास्तव में हमें तो छात्रों को सिखाना है तो हमें छात्रों को अधिक से अधिक सहयोग चाहिए। शिक्षा और विद्यालय के उद्देश्यों का ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, शिक्षा और की क्या उद्देश्य है हमें इसका ध्यान रखना है। उचित योजना का निर्माण हमें प्लान करके करना है कि कब जाना है, कैसे करना है, ऐसा नहीं कि लड़ाई कर लिए। उचित चुनाव करना है बच्चों का कि कौन बच्चे किस कार्य के लिए काम करेंगे। ठीक है, इसके अलावा चलिए तो ये हो गए दोस्तों हमारे पाठ्य सहगामी क्रियाओं के संगठन के सिद्धांत। आप लोग लिख लेंगे, कोई नहीं, बहुत अच्छा। एक बार और देख लेते हैं तो क्या है, विद्यालय के कार्यकाल में ही इसका संगठन हो, छात्रों का अधिक से अधिक सहयोग हो, शिक्षा और विद्यालय के उद्देश्य का ध्यान रखें और उचित योजना का निर्माण और उचित चुनाव करें। ओके, आइए कुछ और छोटे छोटे प्रश्न देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे कई बार पूछे गए। एक आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि बैलेंस डाइट का मतलब क्या होता है, मतलब संतुलित आहार। तो संतुलित आहार क्या कहते हैं, एक ऐसा आहार वे सभी चीज़ों को उचित मात्रा में मौजूद हो जो शरीर के निर्वाह के लिए आवश्यक हैं, संतुलित आहार कहलाते हैं। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, इसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, खनिज लवण, जल तथा सभी प्रकार के विटामिन उचित मात्रा में होते हैं, जिससे शरीर की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। ठीक है, अतः विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों के मिश्रण से बने उस आहार को जो हमारे शरीर के सभी पौष्टिक तत्व हमारी शारीरिक आवश्यकताओं के अनुसार उचित मात्रा में प्रदान करता है, संतुलित आहार कहते हैं उसे। ठीक है, संतुलित आहार का मतलब क्या होता है दोस्तों, जो भी हमारे शरीर के लिए ज़रूरी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन हो, इसको सही मात्रा में दें। ठीक है, तो इसको हम कहते हैं संतुलित आहार। इसके अलावा स्वच्छता क्या है, what is hygiene. Hygiene का अर्थ है स्वस्थ रहने का तरीका। यह न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी जरूरी है, क्योंकि इसका सीधा असर आपके मन मस्तिष्क पर पड़ता है। और इसके अनदेखी से जहां एक और लोग शारीरिक परेशानियों में आ सकते हैं, वहीं दूसरी ओर किसी संक्रामक बीमारी से चपेट में आ सकते हैं। तो इन दोनों पॉइंटों में अगर मान लीजिए आपसे ये पूछ देता है कि संतुलित आहार के विशेषता बताइए या फिर इसका उद्देश्य बताइए, इसका महत्व बताइए, तो आप लिख सकते हैं ना कि संतुलित आहार करने से क्या होगा, हम फिट रहेंगे, ठीक है, हमें ज़्यादा फैट नहीं होगा, हम बहुत ज़्यादा मोटे नहीं होंगे, हम बहुत ज़्यादा पतले नहीं होंगे, हमें कार्य करने की क्षमता बढ़ेगी, हमारे शारीरिक दिखावट अच्छा रहेगा, ठीक है, हमारे अंदर ऊर्जा ज़्यादा रहेगी और हम सही से कार्य, तो ये सारी चीज़ें क्या हैं दोस्तों, इसके फ़ायदे होंगे, आप लिख लीजिए। स्वच्छता के क्या फ़ायदे हैं, बीमारियों से बचना, खुद को स्वस्थ रखना, अच्छा दिखना, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई, स्वच्छता के हो गई। अब आइए एक प्रश्न है दोस्तों, संक्रामक रोग, ठीक है, इन्फेक्शियस डिसीज़ के बारे में भी अक्सर सवाल पूछता है। तो संक्रामक रोग क्या आता है, जो एक दूसरे से दूसरे दूसरे में संक्रमण फैलता है, जैसे कोविड अभी बेहतरीन एग्जाम्पल है। तो संक्रमक रोग का तात्पर्य ऐसे रोगों से है जो एक इंसान या जीव से दूसरे इंसान या जीव में फैलते हैं। ठीक है, इस प्रकार के रोग किसी न किसी रोग जनित कारकों, रोगाणुओं जैसे प्रोटोजोआ, यीस्ट, बैक्टीरिया, वायरस इत्यादि के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलकर उसे संक्रमित कर सकते हैं। मलेरिया, टाइफाइड, चेचक, इन्फ्लुएंजा, कोविड भी लिख लीजिएगा, कोविड इन रोगों का क्या उदाहरण है। ठीक है, संक्रामक रोग है। अब संक्रामक रोगों से बचें, अब मान लीजिए बचाओ, ये देखिए टॉपिक आपको बनाना पड़ेगा थोड़ा सा, संक्रामक रोग से बचाओ, संक्रामक रोग से कुछ टॉपिक डालिए कि संक्रामक रोगों से बचने का तरीका, मतलब अपनी स्वास्थ्य का ख्याल रखना, सबसे पहले सही डाइट बैलेंस करना, डिस्टेंस लर्निंग रखना, समय समय पे हाथ धोना, मास्क पहनना, इन सीरीज चीज़ क्या होते हैं, मतलब संक्रमित रोगों से थोड़ी सी दूरी बनाए रखना। तो इस प्रकार से थोड़ा सा आप इसको बढ़ा के लिख सकते हैं। चलिए बहुत से अब आइए, अब एक सवाल है पर्यवेक्षण। पर्यवेक्षक का मतलब होता है सुपरवाइजर। आपको पता है एग्जामिनर आते हैं सुपरवाइजर चेक करने, तो एक अच्छे पर्यवेक्षक के गुण लिखिए, कई बार आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो पर उसके पास क्या हो, नेतृत्व के गुण होने चाहिए, उसकी अपनी अधीनस्थों, ठीक है, तो उसके पास निर्देश देने और आदेश जारी करने की क्षमता होनी चाहिए, वह ईमानदार होना चाहिए, कार्यकर्ताओं को उस पर विश्वास होना चाहिए, उसे जल्दी से अपना आपा नहीं खोना चाहिए, बल्कि उसके कार्यकर्ताओं के व्यवहार करने से धैर्य रखना चाहिए और उसके पास आवश्यक योग्यता होनी चाहिए ताकि वह समस्याओं को हल करने में सक्षम हो। ठीक है, उसके प्रबंध में विभिन्न कार्यों करने की क्षमता होनी चाहिए, उसके मनुष्य के प्रति सहानुभूति रखनी चाहिए और उसके कार्यकर्ताओं की, तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों, आप मतलब लिख लीजिएगा। ठीक है, ये हो गया सब। अब 2-3 और टॉपिक बचे हैं, आइए उसको खत्म करेंगे, फिर इस वीडियो को खत्म करेंगे। दोस्तों क्या हुआ, वीडियो थोड़ी लंबी हो जा रही है, थक गए ना, चलिए ठीक है, देख खत्म करेंगे इस वीडियो को जल्दी से। ठीक है, मैं आपकी एग्जाम्स के लिए बता रहा हूँ तो थोड़ा सा तो आपको देखना पड़ेगा। अब एक पॉइंट आता है प्रदूषण, इसके बारे में मैं आपको नहीं बताऊँगा क्योंकि प्रदूषण तो आप स्वयं से लिख सकते हैं ना कि पर्यावरण में दूषक पदार्थों का प्रयोग, मतलब ठीक है, वह चीज़ें जो ख़राब हैं, जो सही नहीं हैं, उनका पर्यावरण में शामिल हो जाना प्रदूषण कहलाता है। इसको आप अपने से लिख सकते हैं। पर्यावरण के मुख्य कारण अगर पूछें तो सॉरी प्रकार पूछें तो वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, ठीक है, इसके बारे में आप लिख सकते हैं। जैसे कि वायु प्रदूषण के कारण क्या है, तो गाड़ियों का चलना, कारखानों से निकलना, न्यूक्लियर प्लांट से होने वाली गैसेस का निकलना, ठीक है, ज्वालामुखी विस्फोट, तो ये हो गया वायु प्रदूषण के कारण। वायु प्रदूषण से दुष्प्रभाव क्या है दोस्तों, इससे दुष्प्रभाव ये है कि हमारे फेफड़े ख़राब होते हैं, हमारी बहुत सारी बीमारियां होती हैं, ओजोन का लेयर कम होता है, हवा प्रदूषित होता है, स्किन की बीमारियां आती हैं। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। जल प्रदूषण के कारण क्या है, जल प्रदूषण में जैसे कि हम अपने नदियों में, समुद्रों में हम क्या करते हैं, गंदगी पानी डाल देते हैं उसमें, ठीक है, कूड़ा कचरा उसमें फेंक देते हैं, खेती में हम जहरीले केमिकल का इस्तेमाल करते हैं, तो इससे क्या होता है कि हमारा जल प्रदूषित होता है। जल प्रदूषण से क्या होता है, जल में रहने वाले जीव जंतुओं को नुकसान मिलता है, ठीक है, हमारे पीने के पानी की कमी आती है, कई सारी बीमारियाँ उत्पन्न होती हैं, बाल झड़ने की समस्या भी उत्पन्न होती है, तो ये आप लिख सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से ध्वनि प्रदूषण के कारण क्या है, शादी विवाह चुनाव जीतने पर ढोल ताशे बाजे पटाखे, ये सारी चीज़ें होती हैं, मशीनों का भारी आवाज़ होता है, जनरेटर डीजल पंप, इन सारी चीज़ें ध्वनि प्रदूषित होती है। ट्रैफिक नॉइस, गाड़ियों के हॉर्न, ट्रैफिक से, ये सारी चीज़ें से ध्वनि प्रदूषित होती है। ध्वनि प्रदूषण से क्या होता है दोस्तों, सिर दर्द, चिड़चिड़ापन, high blood pressure, psychological problem, इस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं दोस्तों। ठीक है, तो आप इस प्रकार से इसके बारे में लिख सकते हैं। चलिए उसी प्रकार से भूमि प्रदूषण, ज़मीन कैसे, मिट्टी कैसे ख़राब होता है, ठीक है, तो मिट्टी में हम गलत तरीके केमिकल्स यूज़ कर लेते हैं, फैक्ट्री से हम प्लास्टिक फेंक देते हैं तो वो मिट्टी ख़राब कर देता है, कूड़ा कचरा हम ज़मीन पे फेंक देते हैं तो उससे ज़मीन ख़राब होता है, ठीक है, इससे खेती के लायक भूमि कम हो जाती है, लैंडस्लाइड होने लगता है, फूड सोर्सेस में गंदा होने की वजह से सेहत नुकसान होता है, पानी और हवा प्रदूषण होता है। ठीक है, अब इन सब चीज़ों को बचाया कैसे जा सकता है, वायु को कैसे बचा सकते हैं, तो धुएँ चिमनियों को ऊपर करके, ठीक है, जलाने वाली चीज़ों को, जैसे कि हम निकलने वाली गाड़ी के जो धुएँ हैं उसकी जगह पे हम इलेक्ट्रिक कार का यूज़ करें, तो इस तरीके से जल प्रदूषण के बचाव।
आप स्वयं ध्वनि प्रदूषण से आप ध्वनि को कैसे बचा सकते हैं, उसके उपाय क्या हैं, भूमि प्रदूषण से आप कैसे बचाव कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप प्रदूषण के बारे में आप लिख सकते हैं, ऐसा मैं मानता हूँ। ठीक है, तो चलिए अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न, ओ सॉरी, हर उदास शख्स का मसला इश्क नहीं होता। अरे मतलब किसी ने मुझे भेजा होगा शायद। ओके चलो नो इशू। हर उदास शख्स का मसला इश्क नहीं होता। हाँ, हो सकता है कुछ परीक्षा की टेंशन भी हो। वाह क्या शायरी है, वाह वाह। दोस्तों इस वीडियो का हम अंतिम प्रश्न देखने वाले हैं, वो है दोस्तों कि राज्य स्तर पर शिक्षा। ठीक है, ये जिन्होंने नोट्स बनाया बहुत अच्छे से नोट्स बनाया और इसमें एक थोड़ी सी आइडिया भी हमें मिल जाएगी कि इस प्रकार के प्रश्नों को हम कैसे नोट्स बनाएंगे। देखिए राज्य स्तर पर शिक्षा का कोई एक्चुअल में आपको परिभाषा नहीं मिलेगा या एक्चुअल में कोई अर्थ नहीं मिलेगा। आप राज्य स्तर की शिक्षा से क्या समझते हैं इसके बारे में बताना है। तो इन्होंने शुरुआत किया है बहुत अच्छे तरीके से। सबसे पहले शिक्षा के बारे में बताया है कि शिक्षा वह सुनियोजित एवं उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है जिसके द्वारा देश के भावी नागरिकों को चिंतन, अनुभूति और क्रिया में इस प्रकार का परिवर्तन लाने का प्रयास किया जाता है जिससे कि प्रसन्न रहकर सफल जीवन व्यतीत कर सके तथा समाज और देश के विकास में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सके। तो सबसे पहले इन्हें शिक्षा के बारे में थोड़ा सा बताया। ठीक है, अब किसी भी देश के नागरिकों का सुसमायोजित जीवन और सामाजिक तथा राष्ट्रीय विकास वहाँ की शिक्षा व्यवस्था पर निर्भर करता है। थोड़े से शिक्षा के बारे में बताया। अब भारत की राज्यों के बारे में थोड़ा सा बताया कि भारत में 29 राज्य हैं। राज्यपाल जो होते हैं वो राज्य के सर्वोच्च अध्यक्ष होते हैं। उनकी शासन कार्यों में परामर्श देना, ये थोड़ी सी उनके बारे में बताया गया कि राज्यपाल क्या करते हैं। तो इस प्रकार से आप थोड़ी सी राज्य व्यवस्था के बारे में बताएंगे। अब यहाँ पे हमारा मेन पॉइंट शुरू होता है कि शिक्षा विभाग के अधिकारी तीन स्तरों पर कार्य करते हैं, जैसे निदेशालय स्तर, क्षेत्रीय स्तर और जिला स्तर। ठीक है, अब आइए चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बाकी मैं पीडीएफ बना के भेजूंगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्वयं से पढ़िए, आपको आइडिया आ जाएगा। चलिए हम यहाँ पे देख लेते हैं कि सवाल आपसे ये पूछता है कि उत्तर प्रदेश के शैक्षिक प्रशासन संरचना का वर्णन करिए या फिर राज्य सरकार की शैक्षिक प्रशासन संरचना का वर्णन करिए। तो शिक्षा विभाग में सबसे ऊपर अधिकारी उसको कहते हैं शिक्षा मंत्री। ठीक है, उसके नीचे होते हैं शिक्षा सचिव, फिर होता है शिक्षा निदेशक, जैसे उच्च शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा और प्राथमिक शिक्षा। अब उप निदेशक शिक्षा मंडल स्तर पे या फिर जिला स्तर पे जिला विद्यालय निरीक्षक और ब्लॉक शिक्षा अधिकारी या फिर ब्लॉक स्तर। तो ये हो गई दोस्तों शैक्षिक प्रशासन की संरचना या ढांचा का क्रम वाइज। इसकी स्क्रीनशॉट आप जरूर लीजिएगा। चलिए अब वन बाई वन हम देखेंगे। सबसे पहले कि शिक्षा मंत्री क्या होता है। तो शिक्षा मंत्रालय में सबसे बताइए, शिक्षा मंत्रालय में सबसे ऊपर कौन होगा? शिक्षा मंत्री होगा। शिक्षा मंत्री कौन होते हैं? जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि होते हैं। ठीक है, तथा राज्य के विधानमंडल में प्रति उत्तरदायित्व भी होते हैं कि सरकार क्या करती है, शिक्षा में कैसे लागू करना है, इसकी उत्तरदायित्व कौन है? शिक्षा मंत्री ही हैं।
अब आइए, शिक्षा की नीतियों निर्धारण करना, शिक्षा में कुछ नया कानून और नियम बनाना, ये कौन करता है? शिक्षा मंत्रालय करता है, शिक्षा अधिकारी महोदय करते हैं। चलिए, अब जैसे कोई भी इनके अंतर्गत कौन कौन से आते हैं, जैसे कृषि, इंजीनियरिंग शिक्षा, वाणिज्य शिक्षा, उद्योग, सार्वजनिक स्वास्थ्य, पशु चिकित्सक आदि सभी क्या आते हैं इनके अंतर्गत नियंत्रण में आते हैं। चलिए अब आइए, कोठारी कमीशन का एक सुझाव था, इसको बहुत ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है, उसे देखना बहुत अच्छा था, लेकिन चलो थोड़ी सी स्किप करते हैं क्योंकि हर एक पॉइंट को हम नहीं देख सकते, हम एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। शिक्षा मंत्री के कार्य क्या होते हैं दोस्तों? शिक्षा में नीति निर्धारण तथा राज्यों की शिक्षा पद्धति के लिए नेतृत्व करना। चलिए, शिक्षा से संबंधित विषयों पर पूछे गए प्रश्नों का विधानमंडल के में उत्तर देना, जो अगर ऑपोजिशन के पार्टी पूछते हैं कि आप शिक्षा में क्या कर रहे हैं तो उसका जवाब देना। चलिए, निजी प्रबंधकों तथा स्थानीय संस्थानों में स्कूलों के संचालन में सहायता देना, नया स्कूल खोलना, नए स्कूलों को मान्यता देना, नए टीचर की भर्ती करना, ये सब शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है। राज्य की शैक्षिक क्रियाओं में सामंजस्य स्थापित करना, विभिन्न कार्यों में परिणामों की जांच करना, ये सब शिक्षा मंत्रालय कार्य है, शिक्षा मंत्री के कार्य। अब बात कर लेते हैं शिक्षा सचिवालय। दोस्तों वास्तव में ना शिक्षा सचिवालय ही सब कुछ कार्य करता है, एक आईएएस ही सारा काम करता है, शिक्षा मंत्री तो समझ के उस पर सिग्नेचर करते हैं। हर एक चीज़ का प्रस्ताव कौन देता है? शिक्षा सचिवालय देता है। तो शिक्षा सचिवालय का अध्यक्ष शिक्षा सचिव होता है, उसकी सहायता हेतु उप शिक्षा अधीन सचिव की नियुक्ति की जाती है। यह अखिल भारतीय सेवा मतलब आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के सदस्य होते हैं। प्रतिदिन के मामलों की शिक्षा सचिव द्वारा पूरा किया जाता है। सरकार द्वारा सभी आवेदन शिक्षा सचिव के नाम से निकलते हैं। इन सभी आदेशों के प्रस्तुत की सचिवालय के अधीनस्थ कर्मचारी द्वारा अध्ययन किया जाता है। मतलब ये क्या है, शिक्षा सचिवालय की बात हो गई। आईएएस कैसे, वो जो सारे सुझाव होते हैं शिक्षा मंत्री को देना, हर एक प्रस्तुत कार्यक्रम बना के देना, शिक्षा से कोई नई चीज़ें कोई आती है तो शिक्षा सचिवालय ही बना के देता है, पेश करता है किसके पास, शिक्षा मंत्री के पास। और शिक्षा मंत्री क्या करते हैं, यहाँ देखिए, शिक्षा मंत्री के सामने प्रस्तुत करता है। शिक्षा सचिव राज्य की शिक्षा संबंधित नियमों के अधीन करने तथा शिक्षा विभाग के अनुशासन संबंधित समस्याओं का समाधान करते हैं। तो हर एक सुझाव प्रस्तुत कौन करता है, शिक्षा सचिवालय करता है। ठीक है, चलिए इसी प्रकार से आप राज्य शिक्षा निदेशालय, इसके बारे में लिखिए, राज्य शिक्षा निदेशालय के क्या कार्य होते हैं। हेडिंग याद रखिए दोस्तों, हेडिंग में आप थोड़ा सा अपनी सोच समझ लिखिएगा, बाकी इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा क्योंकि इस वीडियो को खत्म करते हैं, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होगी। चलिए, क्षेत्रीय स्तर पर शिक्षा, जिला स्तर पर और ब्लॉक स्तर पर, इस प्रकार से आप शिक्षा स्तर की संरचना के बारे में लिख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को हम यही खत्म करेंगे। ओके, बस एक छोटी सी और पॉइंट देख लीजिए, जिसको बस देख लीजिए क्योंकि आप इसको स्वयं से लिख सकते हैं। योग क्या होता है? योग मुख्यतः योग शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के युज धातु से हुई है, जिसका अर्थ होता है मिलना या जोड़ना। अर्थात योग ऐसी कला है जो जीवन को भली भांति समझकर उसे परमात्मा से मिलाने का मार्ग बताती है। ठीक है, तो ये योग होता है। आपको पता है योगी लोग कौन होते हैं? जो देश दुनिया को त्याग कर परमात्मा को प्राप्त करने के लिए कुर्बानी देते हैं। तो अब बताइए कि कुछ परिभाषाएं हैं। तो मन की वृत्तियों को रोकना योग है, अर्थात चित्त की चंचलता का दमन। मतलब आपका मन इधर उधर मचलता है, बहकता है, चंचल करता है, उसको रोकने का नाम ही योग है। चलिए, भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण का समत्यम योग उच्यते, अर्थात परमात्मा या जीवात्मा के एकाकीकरण का नाम योग है। मतलब परमात्मा और जीवात्मा, जीवात्मा और परमात्मा को एक मिला लेने का नाम ही योग है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने बहुत अच्छा डेफिनेशन दिया है कि युवा पुरातन पंथ है, सॉरी योग पुरातन पंथ है जो कि व्यक्ति को अंधेरे से प्रकाश में लाता है। चलिए, तो ये हो गया उसकी परिभाषा है। योग की परिभाषा उपरोक्त परिभाषा आप कह सकते हैं कि योग क्या है। योग ऐसा साधन है जो आत्मा को परमात्मा से मिलाने का कार्य करता है। योग मन को एकाग्र करता है, इधर उधर बहकने से बचाता है। इसके द्वारा व्यक्ति पाप करने से बचता है, मन को शुद्ध रखता है, पुण्य काम करता है। योग एक उच्च कोटि का साधन है जो व्यक्ति को ऊर्जा प्रदान करता है, जिसके बल पर वो प्रत्येक कार्य कुशलता से कर सकता है। योग एक ऐसा साधन है जिसको करने से व्यक्ति अपने जीवन को सुखी संतोषी बनाकर दीर्घायु प्राप्त कर सकता है। यहाँ पे कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है तो उसको आप समझ जाइएगा, ठीक है। योग के लक्ष्य क्या होते हैं भैया? योग का प्रथम लक्ष्य तो ये है कि शारीरिक तथा अंग प्रत्यंगों की वृद्धि तथा विकास मार्ग प्रदर्शित करना। योग करने से मानसिक शक्ति हमारी ठीक रहती है, तनाव, भ्रम, अनिद्रा जैसी बीमारियां नहीं होती हैं। संसारिक रोगों से मुक्ति दिलाना, मन को स्थिर करना, व्यक्ति के आचरण में सुधार लाना, ये सारे क्या कार्य होते हैं? योग के कार्य होते हैं। तो आप इन पॉइंट्स को लिख सकते हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने केवल सुन भी लिया होगा ना तो बस टेंशन मत लीजिए, आप आराम से तैयारी करिए। अब आप जब एग्ज़ाम में जाएंगे और इससे संबंधित कुछ प्रश्न आएंगे तो आप देखिएगा आपके पास लिखने के लिए शब्द बहुत मिल जाएंगे, शब्द भंडार आपका बढ़ गया होगा। रिवीजन करने का यही मतलब होता है। समय सारणी के बारे में, पर्यावरण के बारे में, प्रदूषण, संतुलित आहार, स्वास्थ्य शिक्षा, संक्रामक जनसंख्या, विद्यालय बजट, राज्य सरकार की संरचना, पाठ्य सहगामी क्रियाएं, योग और परीक्षण। अब इन सब के बारे में आप आसानी से लिख सकते हैं। दोस्तों मेरी थोड़ी सी कोशिश थी कि रिवीजन में मतलब टॉपिक थोड़े से दिमाग में आ जाए एग्जाम से पहले, ताकि जब आप कलम उठाएं तो आपका कलम रुके नहीं, और रुकना नहीं चाहिए कलम। 30 पेज पूरा लिख कर आइए, छाप के आइए, बढ़िया से हेडिंग डाल के, अच्छे हैंडराइटिंग से, थोड़ा सा साइड के कॉलम्स बना के पेंसिल से और ब्लैक ब्लू पेन यूज़ करके अच्छे से लिख के आइए, बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं दोस्तों। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, कमेंट में मेरी हौसला अफजाई कर सकते हैं, मुझे फीडबैक देके। सब्सक्राइब करिए अगर नहीं किया अभी तक तो। आप अपने दोस्तों को शेयर करिए, उनसे कहिए कि लास्ट टाइम पर अभी तक तो कुछ नहीं कर पाए, लेकिन लास्ट टाइम पे सर की वीडियो देख लो, बहुत अच्छा आ जाएगा। चलिए इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। एक और वीडियो बनेगी जिसमें हम शिक्षा शैक्षिक प्रबंधन और शैक्षिक प्रशासन को देखेंगे, और एक और वीडियो में हम जो छोटे छोटे केब होते हैं CABE, NCET, NCERT, इन सब के बारे में देखेंगे। चलिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।